नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं ट्वेल्थ ऑफ सितंबर 2023 के बारे में। 12 सितंबर 2023 का ये दिन आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहा है, आज के इस दिन में कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आप सभी के लिए बहुत ज्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आप इस दिन को बहुत ज्यादा अच्छा बना सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहां पर मैसेज ऑफ द डे के बारे में। क्या रहेगा आज के दिन का महत्वपूर्ण संदेश जो आपके दिन को और ज्यादा आसान बनाएगा। तीन चीजें हमारे लाइफ में हम सभी चाहते हैं। कौन-कौन सी है वो तीन चीजें? आनंद, सुख और शांति। हम सभी चाहते हैं कि हम आनंद के साथ अपना जीवन बिताएं, हम सुखी रहें और हम सभी को शांति महसूस हो। बट तीन चीजें जो है वो आपको बहुत ज्यादा परेशानी देती है। सबसे पहली चीज यहां पर है शोक, मतलब कि आप सभी हर बार किसी न किसी चीज को लेकर के बैठ जाते हैं और उसकी वजह से उदासी आपके ऊपर छा जाती है और आप कहीं ना कहीं उस चीज को अच्छे से यूज नहीं कर पाते या उस चीज का पूरा पूरा फायदा नहीं उठा पाते। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, आप सभी मोह में उलझ जाते हैं और मोह में उलझने के कारण से आप सुख से वंचित हो जाते हैं। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है भय। भय की वजह से आप सभी शांति को अनुभव नहीं कर पाते और इसी वजह से आप सभी अपने जीवन की अच्छाई को न देख करके अपने जीवन की परेशानियों में ही उलझे रहते हैं। और इसी कारण से हम सभी कहीं ना कहीं लाइफ को अच्छा देखने के बजाय लाइफ को खराब देखते हैं और कहते हैं कि हमारी लाइफ तो बहुत ज्यादा परेशानियों में है। अगर आप सभी मोह में नहीं पड़ेंगे, अगर आप सभी भय से बहुत ज्यादा भयभीत नहीं होंगे और अच्छे रास्ते पर चलने की कोशिश करेंगे, अगर आप सभी किसी चीज को लेकर के बैठेंगे नहीं और आनंद के साथ अपने हर एक दिन को, अपने जीवन के हर एक पल को बिताने की कोशिश करेंगे, तो डेफिनेटली आपके जीवन में भी अच्छाई आते हुए नजर आएगी। आपका जीवन भी बहुत ज्यादा स्मूथ निकलते हुए नजर आएगा। उम्मीद करता हूं कि आज से आप सभी भी आनंद के साथ, सुख के साथ और शांति के साथ अपना जीवन बिताने का प्रयास करेंगे।
बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन कौन से एंजल नंबर एंड अफर्मेशंस आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छे रहने वाले हैं, जो आपके लिए रहेंगे बेहद खास। नोट कर लीजिएगा प्लीज आज का एंजल नंबर जो कि आपके लिए रहने वाला है बेहद खास। आज का नंबर है आपका four one zero five three। बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है और आज का ये नंबर आपके लिए कई मायनों में आपकी एनर्जी को बैलेंस करेगा, आपके नेचर को बैलेंस करेगा, आपके कामों को बैलेंस करेगा, नेगेटिविटी को आपसे दूर रखेगा और खासकर पुराने ख्यालात आपके मन में आकर के आपको परेशान नहीं करेंगे। इतनी एनर्जी ये नंबर आपको देता हुआ नजर आएगा। तो इसीलिए आप सभी भी अगर इस नंबर को कम से कम चार से पांच बार आज रिकॉल कर लें तो डेफिनेटली आपका काम आसानी से बनता हुआ नजर आएगा। कौन सा अफर्मेशन रहेगा आज के दिन का जो आज के दिन को और ज्यादा अच्छा बना देगा? नोट कर लीजिएगा प्लीज आज का affirmation. Today will lead me to new and exciting paths of success. Today will lead me to new and exciting paths of success. मतलब कि आज के दिन में, और ये आज का दिन ही मुझे सही डायरेक्शन में और एक बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव डायरेक्शन में लीड करता हुआ नजर आएगा, जो कि सफलता की तरफ जाता है। एंड ऐसा ही होता हुआ भी दिखेगा। आज मंगलवार का जो ये दिन रहेगा ये वाकई में काफी ज्यादा पॉजिटिव दिन है और काफी ज्यादा एनर्जेटिक दिन यहाँ पर दिखाई देता है। आज के दिन में काफी ज्यादा पावर है, काफी ज्यादा एनर्जी है और आज आप अगर किसी भी चीज के लिए दृढ़ निश्चय करते हैं, किसी भी चीज को करने की कोशिश करते हैं तो डेफिनेटली उसमें आपको सक्सेस बहुत अच्छे से मिलता हुआ दिखाई देता है। आज के दिन में आप सभी को बड़ों के साथ थोड़ा सा मिलजुल कर काम करने की कोशिश करनी चाहिए और बड़ों की मदद करते हुए अपने आप को आगे बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आज आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला समय आप सभी के लिए बहुत ज्यादा अच्छा जाता हुआ नजर आता है। आने वाले समय में आप सभी को नई अपॉर्चुनिटीज मिलते हुए नजर आएंगी, नए काम बनते हुए नजर आएंगे और इसी के साथ-साथ कुछ नए प्रयोजन या नए आयोजन आप कर सकते हैं। इस तरह के भी योग यहां पर दिखाई देते हैं। फैमिली प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा और तीर्थ यात्राओं के लिए, स्पिरिचुअल प्लेसेस पर जाने के लिए भी ये समय आपका बहुत ही ज्यादा अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। अब बात कर लेते हैं यहां पर गोल्डन विश टाइम के बारे में, एक ऐसा समय जो आपके दिन को और भी ज्यादा पॉजिटिव बना देता है। आज के दिन में गोल्डन विश टाइम की यहां पर बात करें तो एक बजकर पंद्रह मिनट दोपहर का समय रहेगा। एक बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के दो बजकर पंद्रह मिनट तक का समय बहुत ही ज्यादा अच्छा समय है। इस समय में अगर आप कोई भी जरूरी काम करना चाहें आप आराम से कर सकते हैं, आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी।
अब यहाँ पर बात कर लेते हैं वैदिक Remedies के बारे में। कौन कौन से हैं ज्योतिष के उपाय जो आपके दिन को बनाएँगे और भी ज्यादा खूबसूरत। देखिए, आज जैसे मैंने कहा एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहेगा और इस एनर्जी को बनाने के लिए, अपने आप को मजबूत रखने के लिए आज थोड़ा सा सुबह जल्दी उठ करके स्नान कर लें और स्नान के तुरंत बाद कुमकुम का टीका अपने माथे पर जरूर लगा दीजिएगा, तो ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा रहेगा। आज किसी विशेष कार्य से अगर आप बाहर जाते हैं तो आप लाल colour, red colour, maroon colour और orange colour and light pink colour का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास रहेगा। आज के दिन में कोशिश करिएगा कि जब भी घर से बाहर निकले, किसी भी विशेष कार्य के लिए घर से बाहर निकले तो कुछ मीठा खा करके ही बाहर जाइएगा। मीठे में स्पेशली आप शहद या जैगरी, गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। कामों में जो रुकावटें आ रही हैं वो नहीं आएंगी, काम पूरे पूरे बनते हुए नजर आएंगे और सकारात्मकता पूरी तरह से बनी रहेगी। इसके अलावा आज के दिन में कोशिश करिएगा जब भी मौका मिल जाए आप अपनी मदर मदर के साथ, माताजी के साथ थोड़ा सा समय ज़रूर बिताइएगा और उनके मन की इच्छाओं को जानने का प्रयास ज़रूर करिएगा, उनसे ब्लेसिंग्स लेने की कोशिश ज़रूर करिएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। एंड इसी के साथ साथ आज के दिन में घर में माहौल बहुत अच्छा नहीं है, पारिवारिक माहौल काफ़ी ज़्यादा तनावप्रद है और उसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, तो एक छोटा सा उपाय और बता देता हूँ, इसको कर लीजिएगा, पूरी तरह से आप तनाव मुक्त अपने आप को महसूस करेंगे। आज अपने घर में जब भी आप खाना पकाते हैं, खाना पकाने के बाद या फिर घर में जब आखिरी बार गैस जलाया जाए उसके बाद आप सभी को क्या करना है, उस बर्नर के ऊपर गैस को बंद करने के बाद बर्नर के ऊपर दूध के छींटे देने हैं। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि दूध के छींटे रखें और आखिरी बार जब गैस का काम पूरा हो जाए उसके बाद ही ये उपाय करिएगा और इसको करने के बाद आप सो जाइएगा, गैस को ऑन ना करें, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये काम अगर आप शाम को करते हैं तो शाम को सोने की जरूरत नहीं है, सोना तो आपको रात को ही है, बट इस उपाय को करने के बाद अगले दिन सुबह ही आप गैस को प्रज्वलित करें, तब तक गैस आपका जलना नहीं चाहिए, इस बात को विशेष ध्यान रखिएगा। उम्मीद करता हूं कि ये सारे छोटे-छोटे उपाय जो रहेंगे ये आपके मन को शांत करेंगे, आपके दिन को बैलेंस करेंगे और आपकी नेगेटिविटी को आपसे दूर करते हुए नजर आएंगे। और उम्मीद करता हूं आप सभी इस दिन को बहुत अच्छे से एंजॉय करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।